हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का चैनल पे। मेरा नाम है kritik और आप देख रहे हैं TechnicalGuideKV। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको कौन से पार्ट्स चूज़ करने चाहिए अगर आपका जो बजट है pc build के लिए वो सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ का है। तो ये बजट में आपको कौन सा पार्ट्स पिकअप करना चाहिए अपने पीसी के लिए जो आपको गेमिंग करवा दे। अगर आपको वीडियो एडिटिंग करनी है तो वो करवा दे, अगर आप म्यूज़िक प्रोडक्शन में हो तो आपको मैं बता दूँगा क्या करना है, क्योंकि उसमें Graphic Card उतना तो लगेगा नहीं। तो ये पीसी आप सबके काम में आएगा अगर आपका बजट है सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़। और इन सभी के पार्ट लिंक्स भी आपको अमेज़ॉन में मिल जाएंगे, क्योंकि अमेज़ॉन का pc build है। सिर्फ Graphic Card के लिए मैं आपको दूसरा लिंक दे दूंगा, लेकिन बाकी सब चीज़ें आपको अमेज़ॉन से ईजिली मिल जाएगी और प्राइस भी काफ़ी अच्छा चल रहा है। प्लस अमेज़ॉन आपको डिस्काउंट दे रहा है टेन परसेंट का अप टू फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़। तो आप वैसे एक ट्रिक लगा के आप तीन चार हज़ार डिस्काउंट ईजिली ले सकते हो अगर आप अमेज़ॉन से शॉप करते हो तो। वो भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा कि आपको कैसे ज़्यादा डिस्काउंट लेना है अमेज़ॉन से। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं pc build, और इसका जो पहला कंपोनेंट है जो कि हो गया हमारा प्रोसेसर, ये है I three का लेटेस्ट ट्वेल्व जनरेशन का ट्वेल्व वन हंड्रेड एफ, जो कि काफ़ी अच्छा CPU है। ट्वेल्व जनरेशन है, L G A seventeen hundred socket. ये कितना पावरफुल है वो मुझे आपको समझाने की ज़रूरत नहीं है। और दस हज़ार रुपये में सबसे पावरफुल जो प्रोसेसर है वो अभी सिर्फ इंटेल का I three आपको मिल सकता है। और प्लीज़ सात आठ हज़ार में पुराने टेन जनरेशन I three मत लेना, उसका कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि वो जनरेशन गया, Motherboard उसका गया, पुराना हो गया। अब आपको पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए सिर्फ नए जनरेशन में, ताकि आप फ्यूचर में इसका अच्छे से इस्तेमाल कर सको। प्लस twelve generation D D R five RAM को भी सपोर्ट करता है, तो ये बहुत ही फ्यूचर प्रूफ चीज़ रहेगी। तो इसलिए आपको ट्वेल्व जनरेशन लेना चाहिए। और दस हज़ार रुपये में आपको इससे अच्छा प्रोसेसर अभी मार्केट में कहीं नहीं मिलेगा और ना इससे अच्छा कोई है अभी के टाइम में। तो ट्वेल्व वन हंड्रेड एफ हम ले रहे हैं, जिसका जो करंट प्राइसिंग चल रहा है अमेज़न में वो दस हज़ार पाँच सौ के आसपास है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका दे रखा है। हम यूज़ करने वाले हैं सिक्सटीन जी बी की रैम, और ये एक स्टिक नहीं रहने वाली, आपको दो स्टिक लगेगी। आठ जी बी की आपको दो लेनी है थर्टी टू हंड्रेड मेगा हर्ट्ज़ की। अब जो ब्रांड प्रेफरेंस है वो कम्प्लीटली आपके ऊपर है, आपको जो सस्ती मिलती है एक्स पी जी की भी ले सकते हो, जी स्किल की भी ले सकते हो, और कॉर्सर की भी ले सकते हो, क्रूशियल की भी ले सकते हो, क्योंकि जो प्राइसिंग है इनकी वो ऑलमोस्ट काफ़ी क्लोज़ है। और जो आपको अपने एरिया में अगर आपको लोकल लेना है या आपको अमेज़ॉन में जो जब भी आप ये वीडियो देख रहे हो तब जो भी सस्ती मिल रही है और अच्छे ब्रांड की है आप वो उठा लो। ब्रांड प्रेफरेंस कम्प्लीटली आपके ऊपर है, तो आप उसमें से ऐसा ले सकते हो। इसका जो प्राइसिंग है वो पाँच हज़ार पाँच सौ के आसपास रफली आपको मिल जाएगा सिक्सटीन जी बी की किट, जिसमें आपको आठ जी बी की दो मॉड्यूल्स जो है मिलेंगे थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ वाले। Motherboard जो हम ले रहे हैं वो ले रहे हैं हम एम एस आई का H six ten M G करके। इसकी जो प्राइसिंग है वो छः हज़ार छः सौ के आसपास है। इसके फीचर्स मैंने काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन कर रखे हैं अपनी कंपैरिजन वीडियो में एच सिक्स टेन एम की, तो अगर आपको वो देखना है तो उसका जो लिंक है वो यहाँ पे आई कार्ड में आपको मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा Motherboard है, इसको आप ज़रूर डेफिनेटली ले सकते हो। स्टोरेज के लिए हम ले रहे हैं क्रूशियल की M dot two N V M E पाँच सौ जी बी की हम ले रहे हैं। और ये वाली हम क्यों ले रहे हैं, इसलिए क्योंकि इसकी जो प्राइसिंग है वो काफ़ी एक नॉर्मल SATA SSD के काफ़ी क्लोज है। तो भाई उसमें पैसे डालने से अच्छा पाँच सौ रुपये और डाल लो, आपको पाँच सौ जी बी के M dot two N V M E मिल जाएगी। करंटली सबसे चीपेस्ट अच्छे ब्रांड की आपको एन वी एम ई मिल रही है अमेज़न पे, तीन हज़ार पाँच सौ से तीन हज़ार सात सौ के बीच में मिल जाती है। अभी तो ये तीन हज़ार पाँच सौ की गई थी कुछ दिनों पहले, तो अगर आपने तब ले लिया होता तो आपको और दो सौ रुपये बच जाते हैं। तो आप इस पर नज़र रख सकते हो, काफ़ी आपको सही प्राइस में मिल जाती है। और दूसरा स्टोरेज हम ले रहे हैं एक टी बी की जो है हार्ड डिस्क ले रहे हैं seventy two hundred R P M की। इसकी जो प्राइसिंग है रफली थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की चल रही है। सीगेट की भी आपको कभी-कभी थर्टी वन हंड्रेड की मिल जाती है, तो आप नज़र रख सकते हो इनके स्टॉक्स पे। आपका ब्रांड प्रेफरेंस जो आपको पसंद है, क्योंकि इसमें काफ़ी है, कुछ लोग को सीगेट नहीं जमता, कुछ लोग को डब्ल्यू डी नहीं जमता, तो इसलिए ये कम्प्लीटली मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ। जो आपको सही रेट में जो मिल रही है, जो आपका फेवरेट ब्रांड है, जिसके साथ आपका सालों का एक्सपीरियंस अच्छा रहा है, आप वो पिकअप कर सकते हो हार्ड डिस्क में, चाहे वो तोशिबा हो, सीगेट हो, डब्ल्यू डी हो। और जो पावर सप्लाई है उसमें हम ले रहे हैं वेल नोन कूलर मास्टर का M W E five fifty watt का PSU, जो कि वर्जन टू है, नया वर्जन है कूलर मास्टर का। अगर आपको नहीं पता, 80 प्लस ब्रॉन्ज सर्टिफाइड है। 80 प्लस वाइट आते थे पहले, तो ब्रॉन्ज बेटर है और सेम प्राइस में अब आपको ब्रॉन्ज मिलने लगा। ज़माना काफ़ी आगे हो गया है, कुछ सालों में हो सकता है आपको सेम प्राइस में 80 प्लस गोल्ड भी मिलने लगे। तो फ्यूचर में काफ़ी टेक्नोलॉजी बढ़ते जा रही है। अभी आपको ये ब्रॉन्ज मिल रहा है, काफ़ी अच्छा PSU है, ट्रस्ट कर सकते हो। मैं भी वही यूज़ कर रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं देता और काफ़ी रिलायबल और ड्यूरेबल पी एस यूज़ बनाता है कूलर मास्टर। तो आप इसी के साथ जाना प्लीज़, एंट स्पोर्ट्स के या कोई और सस्ते वाले प्लीज़ अनरेटेड पी एस यूज़ मत लेना, वरना आप अपना पीसी भूल जाओ। नए कंपोनेंट्स में इतना आप पैसा लगा रहे हो तो वो पैसा आपका दाव पे चले जाएगा अगर आप local unrated P S Us use करोगे। अच्छे ब्रांड का ले लो, सेफ रहेंगे कंपोनेंट्स। और ये जो कूलर मास्टर है, इसकी जो प्राइसिंग चल रही है वो चार हज़ार सौ के आसपास मिल जाती है आपको अमेजोन में। लिंक इसका भी नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, उसी से लो, चैनल को बहुत सपोर्ट मिलेगा। अब बात आ गई है Graphic Card के ऊपर, जो कि मार्केट में अभी भी स्थिति अच्छी नहीं हुई है। फॉरेन में तो हो गई है, लेकिन इंडिया में अभी भी जो कंडीशन है, मुझे पता नहीं क्यों यूट्यूबर्स कुछ बोल रहे हैं कि प्राइस फॉल, बार बार वीडियो बना रहे हैं, दो तीन साल से वीडियो बना रहे हैं, लेकिन अभी तक वो प्राइस गिरा नहीं है। तो ये मेरे को काफ़ी अच्छा नहीं, नहीं लगता बिल्कुल भी कि झूठ फैलाते, एक र्यूमर के बेस में आप फ्यूचर को प्रेडिक्ट कर रहे हो, उस प्रेडिक्शन पे वीडियो बना रहे, आपके ऑडियंस को आप उल्लू बना रहे हो। दो साल से तीन साल से ये क्रैश हो गया, अब डाउन होंगे, ये क्रैश होगा, ये डाउन होगा। तो Graphic Card के प्राइजेस तो मुझे कहीं नहीं दिख रहे कि नॉर्मल हो चुके हैं या गिर रहे हैं। अभी भी काफ़ी जो प्राइजेस है वो पहले से भी ज़्यादा है, तो मुझे नहीं लग रहा ये दो साल से जो वीडियो बनाना है कुछ लोगों का। हम बढ़ते हैं अपने पीसी जो है कंपोनेंट्स के लिस्ट में आगे। तो जो Graphic Card है वो हम ले रहे हैं R T X thirty fifty Zotac का, जो कि मिल रहा है थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ का। अब ये जो है मार्केट कंडीशन ये है सिक्सटीन सिक्सटी आपको अभी भी कुछ ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का मिल रहा है, और इससे अच्छा तो हम भाई क्यों ना हम आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी ही लेंगे, नया जनरेशन का कार्ड है। सिक्सटी फाइव हंड्रेड एक्स टी के साथ में मत जाना क्योंकि वो काफ़ी कुछ खास नहीं, वो आर एक्स फाइव सेवेंटी जैसा ही है, आपको कुछ इसमें एडिशन हार्डवेयर एनकोडर वो सब भी नहीं मिल रहा, तो उसमें पैसा डालना कुछ काफ़ी वर्थ इट भी नहीं होने वाला। तो इसलिए R T X thirty fifty is the best option for rupees thirty four thousand in the market. तो आप ये कार्ड ले सकते हो, न्यू मिलेगा आपको, तो इसलिए हम यहाँ पे कोई भी यूज्ड पार्ट नहीं यूज़ कर रहे। लेकिन अगर आपको लोकली कुछ यूज्ड मिल जाता है एक अच्छा Graphic Card जिससे आप अपना काम चला सकते हो और जिसको आप खुद टेस्ट करके पिकअप कर सकते हो लोकली, तो आप ज़रूर उसके साथ में जा सकते हो जब प्राइस अच्छा हो तभी। अगर प्राइस बहुत ज़्यादा मांग रहे हैं तो प्लीज़ पुराने में इन्वेस्ट मत करो, पुराने का कोई भरोसा नहीं है। प्लस आउट ऑफ वारंटी में तो अगर कोई पुराना बीस पच्चीस हज़ार का कार्ड तो बिल्कुल मत लेना, चाहे वो कितना ही हाई एंड क्यों ना हो, पैसा दाव पे आपका हमेशा लगा रहेगा। बाकी आपकी मर्ज़ी है, आपका पैसा आपको कहाँ लगाना है, बस ये सजेशन है। आप लो, न्यू लो, जिसमें आपको जोटैक पाँच साल की वारंटी भी देता है अगर आप एक महीने के अंदर उनके वेबसाइट पे प्रोडक्ट को रजिस्टर कर लेंगे तो वो ज़्यादा एक बेटर ऑप्शन है। Cabinet में हम चूज़ कर रहे हैं, और हाँ इसका प्राइसिंग तो मैं बता चुका हूँ। Cabinet में हम चूज़ कर रहे हैं एंटी स्पोर्ट्स का टू इलेवन टी जी, काफ़ी अच्छा Cabinet है, तीन हज़ार तीन सौ में अमेज़न में ऑफर भी चल रहा है इसका, जिसमें आपको डेढ़ सौ रुपये तक का इसमें एक इंस्टेंट डिस्काउंट मिल रहा है। तो आप उस कूपन को सिलेक्ट करोगे तो सीधा डेढ़ सौ रुपये तक आपको कम हो जाएगा। तो इसका बिलिंग नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है, और बाकी इसकी प्राइसिंग तीन हज़ार तीन सौ में बता ही चुका हूँ। तो ये हो गया पूरा pc build. इसकी जो फाइनल कॉस्ट निकल के आई है, जो मैंने अपने नोट पैड में लिखा है, वो थी seventy one thousand and one hundred rupees की। अब आपको डिस्काउंट इसमें से कैसे मिलेगा, अमेज़ॉन में ऑफर चल रहा है H D F C bank and Citi bank debit and credit card के साथ में कि आपको ten percent up to fifteen hundred rupees का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप ये कार्ड्स यूज़ करते हो तो। तो अगर आपके पास ये कार्ड्स है या आपके फ्रेंड में या रिलेटिव में ये कार्ड है तो आप उनसे सेटिंग बना के कर सकते हो। अगर आपके पास खुद का में कार्ड है तो आपको सेटिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। H D F C card या सिटी बैंक कार्ड यूज़ करो। एक बार फिर से ऑफ़र चेक कर लेना क्योंकि ऑफ़र बार बार चेंज हो सकते हैं, लेकिन ऐसे ऑफ़र्स रहते हैं हमेशा, मैंने देखा है। तो आप प्लीज़ ऑफ़र चेक कर लेना। और ऐसे पूरा जो अगर आप लेते हो पूरा पीसी अमेज़ोन से सिवाय Graphic Card के, अगर आप पूरा टोटल एक साथ ख़रीदते हो तो प्लीज़ वो सामान होगा ऑलमोस्ट तीस हज़ार का, तो प्लीज़ आप उसको टुकड़े टुकड़े में लो कि आपको टेन परसेंट का पंद्रह सौ रुपये मिल जाए। जैसे पंद्रह सौ हो गया पंद्रह हज़ार, पहले पंद्रह हज़ार का लॉट बुक करो जिसमें आपको पंद्रह सौ मिल जाएगा। फिर दूसरे जो सेकंड लॉट है वो पंद्रह हज़ार का रखो, उसका दस परसेंट पंद्रह सौ आपको मिल जाएगा। और अगर आपके पास दो अलग अलग कार्ड है तो तो काफ़ी ईजी हो जाएगा। तो ऐसे आप ट्रिक आजमा के आप तीन हज़ार रुपये तक यानी तीस हज़ार का टेन परसेंट आप कर सकते हो डिस्काउंट और आपका फ़ायदा होगा। प्लस वो तीन हज़ार का आप कुछ भी और एक्स्ट्रा खर्चा कर सकते हो, चाहे वो आपको Cabinet में डालना है या उसका और स्टोरेज लेना है, क्योंकि स्टोरेज तो कम पड़ती रहती है, तो वैसा भी आप कर सकते हो। बाकी म्यूज़िक प्रोडक्शन पीसी बिल्डर्स के लिए आप Graphic Card हटा के कोई भी लगा लो, बेसिक सा टी टू टी फोर हंड्रेड करके आता है क्वाड्रो एनवीडिया का, वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा, सात हज़ार में आता है। तो अभी सबसे ऑप्शन तो बेस्ट वही है, जी टी टेन थर्टी तो अब गया उसका ज़माना, T two hundred T four hundred करके आता है, वो आप ले सकते हो। उसका लिंक भी मैं नीचे अमेज़ॉन का नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, प्लीज़ उस लिंक को चेक करो, क्लिक करो और उससे परचेज़ करोगे तो ही चैनल को यहाँ पे सपोर्ट मिलेगा और मैं आपको प्रोडक्ट्स भी दिखा पाऊँगा और रिव्यू भी कर पाएंगे, उसका बहुत कुछ हम कर पाएंगे। लेकिन ये तभी पॉसिबल होगा जब आप सपोर्ट करेंगे। अमेज़ॉन का लिंक दे रखा है, उसको यूज़ करके कुछ परचेज़ करोगे तो चैनल यहाँ पे सपोर्ट मिलेगा। तो दोस्तों ये तो था पूरा pc build. बाकी आप फ्री हो पूरे कस्टमाइजेशन के लिए। अगर आपको प्रोसेसर ज़्यादा चाहिए, आपको कोई बीस हज़ार का Graphic Card मिल गया, आपको दस हज़ार कहीं और डालने हैं तो आप CPU में डाल सकते हो। जैसा हो गया ट्वेल्व फोर हंड्रेड एफ, उसमें आपको ज़्यादा कोर थ्रेड मिल जाएंगे और आई आई फाइव रहेगा ट्वेल्व जनरेशन, जो कि और आपको अच्छी परफॉर्मेंस देगा। लेकिन तभी खर्चा करो जब आपको पता है कि हाँ मुझे इतने परफॉर्मेंस की रिक्वायरमेंट है। मैंने नोटिस किया है लोग पीसी इतना हाई एंड ले लेते हैं और उनका रिक्वायरमेंट इतना बचकाना सा होता है, तो उतनी पावर वो वेस्ट जाती है। और फिर बाद में कितने लोगों ने पीसी बेचना शुरू किया है लॉकडाउन में, जिन लोगों ने भी गेमिंग के लिए या बिना सोचे समझे हार्डवेयर काफ़ी हाई एंड ले लिया था, उन लोगों ने बहुत पीसी सेल किए। मैं देखा ओ एल एक्स पे भी इतने ऐड आते हैं अब तो पीसीस के, और बहुत जगह काफ़ी एड्स आते हैं, लोग अपना पीसी सेल कर रहे हैं, क्योंकि वो पहली बात तो इतना ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं कि उतनी पावर उनको रिक्वायरमेंट होती नहीं। अगर वो अगर नॉर्मल pc build भी करते ना गेमिंग के लिए तो भी वो वो पीसी आप रख सकते थे, लेकिन वो लोग इतने इतना ज़्यादा इन्वेस्ट कर दिया। तो प्लीज़ आप थोड़ा सोच समझ के लो। अगर आपको आई थ्री में काम, आई थ्री नॉर्मल नहीं है, अभी का फोर कोर एट थ्रेड पहले के फोर कोर फोर कोर के बराबर नहीं है, अभी काफ़ी इम्प्रूव्ड परफॉर्मेंस हो गई है। तो आप ये मत सोचो कि चार कोर वाले तो बेकार होते हैं, सिर्फ दस सोलह कोर वाले अच्छे होते हैं, ऐसा नहीं है, जनरेशन के वाइज रहता है। तो आप प्लीज़ आप ऐसा मत सोचो कि भाई चार कोर तो लेना ही नहीं चाहिए कभी, प्लीज़। काफ़ी पावरफुल होते हैं बेसिक आई थ्री आई फाइव भी बहुत पावरफुल होते हैं। तो आई सेवन में और आई नाइन में पैसा वेस्ट मत करो अगर आपको नहीं इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है तो प्लीज़। आई थ्री और आई फाइव भी काफ़ी पावरफुल है वीडियो एडिटिंग के लिए, अब गेमिंग के लिए भी अच्छे है। तो ये एक सजेशन था इसी वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, शेयर भी कर देना, और कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हो, या वीडियो सजेशन देना है तो वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो। ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना, और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए TechnicalGuideKV यानी हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा देना ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ फ्यूचर में उसका नोटिफिकेशन आपको मिले और आप वो वीडियो मिस ना कर पाओ। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू।